शराब निती गोटला केस में अर्विन के इजरिवाल को आई कोर्ट से जटका लगा है मामले में अगली सुनवाई 3 अपरेल को होगी आई कोर्ट ने एडी से 2 अपरेल तक जवाब मागा है दिल्ली आई कोर्ट में 3 अपरेल को अगली सुनवाई होगी फिलहाल अर्विन के इज्रिवाल जेल में ही रहेंगे तो दूसरे तरफ अर्विन के इज्रिवाल की गिरफतारी के बिरोध में आम आदमी पाकी के कारे करता थाली बजा रहे हैं तो उनकी पत्नी सुरीता केज्रिवाल बिमारी की बात कह रही हैं आपको रिपोर्ट दिखाते हैं जो अरविंद केज्रिवाल कुरोना काल में थाली बजाने को लेकर देश वासियों और प्रधान मंत्री मोदी का मजाक उड़ाते थे कहते थे किया थाली बजाने से कोरोना भाग जाएगा आज जब वो 338 करोड के दिल्ली शराब घुटाली को लेकर एडी की हिरासत में हैं तो उन्ही की पार्टी के नेता थाली बजाकर दिल्ली की सडकों पर विरोध प्रधर्शन कर रहे हैं केजरी वाल के गिरफतारी को लेकर विरोध जता रहे हैं दिल्ली के ग्रेटर कैलाश इलाके में आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली सरकार के स्वास्थि मंत्री सौरभ भरधवाजनी आप कारिकरताओं के साथ थाली बजाकर विरोध प्रधर्शन किया और केजरी वाल को रिहा करों के नारी लगाए विडम्बना ये है कि लालु यादाव जैसे नेताओं को अर्विंद केजरी वाल कभी ब्रष्टाचारी बताती थे लेकिन आज वो ना सिर्फ उनके साथ है शराब घोटाले में घिरने के बाद वो पूरी तरह से लालु यादाव के पदचिन्नों पर चलते दिखाई दे रहे हैं वर्ष 1997 में चारा घोटाले में जब लालु यादाव को आरोपी बनाया गया तो उन्हें मुख्यमंत्री पत से इस्तिफा देना पड़ा था लालु यादाव ने जेल जाने पर अपनी पत्नी रावणी देवी को मुख्यमंत्री बनाया था आज जब केजरीवाल जेल में हैं तो अटकले लगाई जा रही हैं कि वो अपनी पत्नी सुनीता केजरीवाल को दिल्ली की मुख्यमंत्री बना सकते हैं केजरिवाल के जेल जाने के बाद सुनीता केजरिवाल दो बार प्रेस कॉन्फरेंस कर चुकी है और दोनों ही बाद उन्होंने उसी कुरसी पर बैठ कर प्रेस कॉन्फरेंस की जिसमें बैठ कर खुद अरविंद केजरिवाल पीसी करते थे आपके बेटे और आपके भाई अर्विन केज्रिवाल जी ने जेल से आपके लिए संदेश भेजाए मेरे प्यारे देशवासियों, मुझे कल गिरफतार कर लिया गया मैं अंदर रहूं या बाहर, हर पल देश की सेवा करता रहूंगा मेरे जिन्दगी का एक एक पल देश के लिए समर्पित है, मेरे शरीर का एक एक कत्रा देश के लिए है इस प्रित्वी पर मेरा जीवन ही संघर्ष के लिए हुआ है, आज तक बहुत संघर्ष किये आगे भी मेरी जिंदगी में बड़े बड़े संघर्ष लिखे हैं इसी लिए ये गिरफतारी मुझे अचम्बित नहीं करती उन्होंने कहा है मेरा शरीर जेल में हैं लेकिन आत्मा आप सब के बीच है आखे बंद करो मुझे अपने आसपास महसूस करोगे लालू यादव हिमंत सोरेन जैसे कई निताओं ने जेल जाने से पहले सीम पत से इस्तिफा दे दिया था लेकिन नेतिक्ता की बड़ी बड़ी बाते करने वाले अरविंद केजरिवाल देश के इतिहास में पहले ऐसे निता हैं जिन्हों ने जेल जाने के बाद भी मुख्यमंती पत से इस्तिफा नहीं दिया है ये वही केजरिवाल हैं जो कहते थी के जिन नेताओं पर फिष्टाचार के आरोप लगें उन्हें तुरंथ